तो अससलाम अलेकूट मेरा नम हैं- अपीस हैदर है और में क्लिनिकल साइक्योलजिट है अक्साव जो हैं जो लोग सेकेट्रिक मसायल में होते हैं اس Ūीशिकिकली जिनके मोड स्टैबिलाइजर जो मेडिसन किसी साइकेट्रिस्ट ने केमेंड की होती और वो जो है इस्तमाल कर रहते हैं वो ऐसे patient होते हैं जो bipolar disorder के साथ diagnose होते हैं और जो है इसके साथ-साथ जो है या तो जो है उनके अंदर behavioral problem बहुत ज़्यदा हो या mood swings जो होना बहुत ज़्यदा हो या mood के अंदर liability हो तो अक्सा psychiatrist ये medicine जो है mood stabilizer जो है उनको recommend करते हैं आपने ये इस्तमाल करते रहते हैं होता ही है कि patient जो है जब तक ये इस्तमाल करता है ये समझता है कि मैं ठीक हूँ और मुझे जो है अब चाहिए कि इस medicine को मैं छोड़ दूँ असल में वह ये चीज बूल जाता है कि जो इस्तमाल कर रहा है वह medicine उसकी वज़े से ठीक है लेकिन होता ये है कि वह medicine छोड़ बैड़ता है और उसकी वज़े से दुबारा से जो है वह symptom जाना शुरू हो जाते हैं शुरू में जो है 5-7 दिन छोड़ने के बाद वह कहता है नहीं मुझे तो कुछ नहीं हुआ मैं तो ठीक हूँ तो medicine छोड़ दिया मैं बड़ा fit-fart हूँ हूँ active हूँ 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 अब मुझे कोई भी medicine खाने के ज़रूरत नहीं है लेकिन by the passage of time patient के अंदर वो अलामते आ जाती है जिसकी वजह से जो है उसकी personal social occupational life में से कोई area जो है इस्ता इस्ता disturb होना चुरू हो जाता है और उसकी वजह से जो है होता यह के at the end जो एक mood stabilizer जो है वो खा रहता है ना दुबारा से वो medicine की एक पूरी cycling होती है उसे दुबारा से वो खानी बढ़ती है दुबारा से जो है mood stabilizer के साथ जो है बकायता जो है different medicine जो है वो psychiatrist recommend करते है वो भी खानी बढ़ती है तो बेहतर यह है कि अगर आप जो है medicine आपके लिए suitable है और आप जो है बेहतर जिनगी गुजा रहे हैं तो आप जो है medicine छोड़ने की गलती ना करें medicine आपको खानी पड़ेगी जब तक psychiatrist कहेगा तब तक आपको खानी पड़ेगी हाँ मुश्किल बात है बहुत सारे लोग जो है वो कहते हम तो जो है आप सारे जिद्धी द्वाईयां खाएंगी यह तो नहीं है मैंने तो जिन्दी में कोई द्वाई नहीं खाई थी अब जो स्थाइबलाइजर जो वाली पेशन होते हैं जिनकी एक सजो है डॉक्टर एपड़ो जो है वह रिकमेंट कर देते हैं यह निज्वरलेठ नहीं कर देए तो उन पेशन के हीजिए यह थास विडियो के वह अपनी मेडिसन छोड़ने की गलती ना करे अगर वह मेडिसन छोड होनी है तो साइकेटरिस्ट से जो है concern करें और इसके साथ-सा जो है साइकोलोजिस्ट से अपने session और्गनाइज करवाई क्योंकि हमारे करचे में ये भी है कि अकेले साइकेटरिस्ट के पास जाने अद्वियात लेनी या खानी या ठीक होने और जैसी मेडिसन छोड़नी है दोबारा से वही हाल बहतर यह है कि अगर आप जो है पर्मनेंटली मेडिसन को छोड़ना चाहते हैं साइकेटरिस्ट जिसने रिकमेंड की हुई है मेडिसन उससे जो है प्रॉपर जो है टच में रहें साइकोलोजिस्ट के साथ session और जो है अपनी खुझ से मेडिसन छोड़ेंगे तो आप नुकसान में जाएगे तो बेहतर यह है कि आप जो है मेडिसन रेगुलर खाए डॉक्टर की हदायत के उताबी खाए ताकि आपकी जिन्दगी अच्छी गुजर सके वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर सकते हैं शेयर कर सकते चैनल को सबस्क्राइब कर सकते हैं कोई भी किसी भी किसम कर सावाल हो मेरा सक्रीन के नीचे चलिए नंबर आ रहा हो है यहां भी करके आप मुझे वाट्सअप की ऊपर लाबता कर सकते हैं और मेरा पेज है फिस बुक के होपर हफीज हैधर क्लिनिकल साइकोलर्गोजिस के काम से आभी हैं से भी फोलो कर सकती हैं तो इंशाला मिलेगे इनी वीडियो के इंदर अपना बहुत सारा ख्यार रखना ओके अलाफिस अलट जबार